Hello and welcome to everyone Business and startup के इस learning में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम discuss करेंगे उन businesses के बारे में, उन startups के बारे में जो fail हो जाते हैं उन से हम क्या learning ले सकते हैं, उन सभी चीजों के बारे में हम बात करेंगे देखें, हर कोई चाहता है कि मेरा जो startup है, मेरा जो business है, वो successful हो लेकिन एक facts मैं आपको बताता हूँ, इंडिया के अंदर हर 10 में से 9 startups और businesses fail हो जाते हैं क्या करण होते हैं, किन वज़े से fail होते हैं, चलिए उसके बारे में हम जाते हैं कुछ common reasons जिनकी वज़े से startups और businesses fail हो जाते हैं, पहली चीज़, fund की कमी की वज़े से कहीं ने कहीं वो fail होते हैं दूसरे, वो market के trends को नहीं समझ पाते हैं, markets में जो customers के demands होते हैं, किस तरीगे की चीज़ें उन्हें चाहिए, वो नहीं समझ पाते हैं उनकी वज़े से भी businesses fail होते हैं, इसके अलावा क्या होता है, वो अपने जो competitors हैं, उसको समझ नहीं पाते हैं ये कुछ common reasons हैं, जिनकी वैसे startups fail होते हैं, इसके अलावा, उनके उपर pressure होता है इसकी वज़े से भी startups और businesses में जो implementation होनी चाहिए, जो customers पर ध्यान दिया जाना चाहिए वो उन पर ध्यान नहीं देते हैं, जिसकी वज़े से वो fail हो जाते हैं, कभी कभी fund को manage नहीं कर पाते हैं, उसके mismanagement की वज़े से businesses fail होते हैं, ये कुछ common issues है अब ये तो हमने जाना ये common issues है, हम क्या सीख सकते हैं इन चीज़ों से, अगर कोई business learning हमें लेनी हो, उसके लिए सबसे बड़ी चीज़ पता है क्या होनी चाहिए आपको एक बच्चे की तरह सोचना होगा, जिस तरीके से एक बच्चा सीखता है न, उसी तरीके से आपको जो businesses fail हुए, उनको analysis करिए ये किस वज़े से fail हुए, क्या इनकी location सही नहीं थी, क्या इनके पास fund की कमी थी, क्या ये market की trend को नहीं समझ पाये क्या market जिस तरीके से बदल रहा है, उस तरीके से ये बदल नहीं पा रहे है, क्या ये technology को implement नहीं कर पा रहे है, इन सारे common factors को देखे और फिर आप उनसे क्या सीख सकते हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं, इन सारी चीज़ों पर अगर आपने काम किया, सारे points को no down करके आपने एक बार try किया, कोई बार नहीं fail हुए, दूसरी बार try किया, फिर fail हुए, try again then fell, try again then fell, उसके बार success, इस तरीके से success मिलती है और जो 10 में से एक start-up successful होता है, उसका डंका पुरी दुनिया में बसता है, यह आपको भी बता है, वो क्या ऐसा करते हैं, वो जो गलतिया कर चुके होते हैं, उनसे वो सीखते हैं, वो गलती कर गे नहीं सीखते हैं, जो दूसरी लोग गलती कर चुके हैं, उन गलतियों की व market trend की वज़े से आपको कुछ नई चीज़े implement करने ही पड़ रही है, तो implement करिए, आपको क्या changes करने हैं, feedback लिजिए और उसका implementation कीजिए, अगर आप इस तरीगे से करेंगे, तो कहीं न कहीं आपका जो business है, वो डूबने से बच जाएगा, failure होने से बच जाएगा, और बहुत सारी चीज़ें आप वहाँ से सीख भी सकते हैं, तो सबसे बेला काम होता है, जो भी चीज़ें हैं, जो भी आपका idea है, उसको validate करना, यानि कि समय पढ़ने पर feedback और उसके अंदर implementations की गुंजाईज होनी चाहिए, दूसरी चीज़ होती है कि आपका जो competitor है, मैं हमेसा एक ब उसकी केवल पद चिन्वों पर चड़ना है, यानि कि आपकी market में, आपकी business में जो trends चल रहे हैं, जो आपका competitor है, देखिए कि वो क्या चीज़ें कर रहा है, क्या implement कर रहा है, बिल्कुल analyze करें, analyze जब आप करेंगे कि हाँ, इन चीज़ों के demands ज़्यादा है, इन चीज़ों क demands कम है, तो आप उसके according जब implement करेंगे, तो automatics आप चीज़ों को ले करके आगे बढ़ती हुए, चले जाएंगे, analysis करना होगा आपको, और analysis बिल्कुल written format में होना चाहिए, इसके साथ साथ में आपके पास में एक strong team होना चाहिए, बहुत बर क्या होता है, fund भी होता है, पैसा यहां पर सीखती है, और दूसरे के यहां जा करके वो implement करती है, यही क्या होता है, team के साथ में आपका एक proper connection है, वो नहीं हो पाता, आपकी organization का connection नहीं हो पाता, आपके startup businesses का, उस team के साथ connect नहीं हो पाता, इसका मतलब यह होता है, कि आपके जो visions हैं, आपका जो mission है, आपकी जो values हैं, वो कही नहीं team members के अंदर नहीं आपा रही है, जिसकी वज़े से एक proper team build नहीं हो पा रही है, तो हमें क्या गरना है, हमेशा एक strong team बनाने के कोसिस करना है, यह चीज़े हमना सीखना है, जिसकी वज़े से businesses fail होते हैं, हमें उन points पे काम करना है, ऐसा नहीं कि हमने ए Calculative risk लीजी है, तो Calculative risk इसी तरीके ले सकते हैं, इसी तरीके से आप ले सकते हो, दूसरी चीज़े आपका जो business में focus होना चाहिए, वो customer को ले कर के होना चाहिए, यानि कि आपके product से, आपके services से customer अगर संतुस्ट हैं, तो वो क्या करेगा, दूसरे को भी recommend करें, और यह हर business में apply होता है, अगर आपके customers को कोई भी problem है, इसका मतलब क्या हुआ, कहीं ने कहीं आगे चल करके आपका business लंबे time के लिए sustain नहीं कर पाएगा, तो आपको हमेसा focus करना है, उसकी complaints को resolve करने की कोसिस करना है, ज्यादा से ज्यादा customers की जो complaints हैं, उनको जल्दी से जल्दी resolve करन होना चाहिए, जिस पर आप focus कर सके हैं, अनि कि customers focus oriented रही है, इसके लवा एक और चीज़ जो इन सारी learning से हम सीख सकते हैं, mistakes, अगर आपने past में कोई mistakes करी है, और जिसकी वेसे आपको नुकसान हुआ है, तो आपको क्या करना है, वो mistakes वापस से नहीं दोहरानी है, यानि कि जो mistakes एक बार आप कर चुके हैं, वापस से mistakes नहीं करनी है, उसको resolve करना है, उसको update करके, implement करके feedback को लेती हुए, सभी के feedback को लेती हुए, जो better option हो सकता है, उसको implement करना होता है अपने businesses के अंदर, तो अपनी जो mistakes हैं, उन से आप सीख सकते हो, और एक हमेशा है न, देखिए, हर ए पे, वो एक startup के अंदर जरूर होगा, उस 10 में से जो successful होगा, और बहुत बार ऐसा होता है कि venture capitalist जो होते हैं, बहुत पैसे लगाते हैं, उसके लगाते हैं, उनमें भी success rate है, वो मात्र, 10 में से साथ ऐसे businesses वो fail हो जाते हैं, और 3 ही successful हो जाते हैं, तो ऐसा होने के बावजूत उनके अंदर जो कमिया होती हैं, और वो क्या होता है, वो positive perspective होने ही दिख पाती, customers के according चीज़ों को नहीं implement कर पाते हैं, जिसकी विए से वो fail होती हैं, तो हमें हमेसा positive perspective रखना है, अपने business को ले करके, जो भी business fail भी हो रहे हैं उसमें क्या positive आप ले सकते हैं, किसको आप implement कर सकते हैं, जो सामने वाले ने गलती करी, उस गलतीयों को सीख करके, आप नया implement करके, क्या better options दे सकते हैं, same price में, ये सारी चीज़ों होती है, positive perspective अब आप कहोंगे, सर इतनी सारी चीज़ों आपने बात करी, तो radical बात दे करी, अब इन सारी चीज़ों को अगर हम learn करना चाहे सीखना चाहे, summarize करना चाहे, तो वो क्या हो सकती है, देखिए, बहुत simple सा format है, अगर आप किसी भी business में, एक simple सा term में आप याद रोकों, जितनी भी चीज़ों मैंने बताई ना, वो 5 terms में आप समझ सकते हो, V, I, B, C, L, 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 V, I, आपको analyze करना है, इसको business को build करने के लिए, सबसे पहले validate करना, analyze करना, build करना है, और साथ-साथ आपका जो focus होना चाहिए, वो customer focus होना चाहिए, learnings आपको हमेशा लेनी होगी, गल्तियों से, V, I, B, E, L से आप याद रख सकते हैं, एक मेंने आपको एकरनम दे दिया, जिसके आप चीजों को समझ सकते हो, learn कर सकते हो, याद रख सकते हैं, इसके लब आप phase करिए, हर जो problem आ रही उसको phase करिए, क्योंकि phase का जो meaning होता है, failures are challenges embraced, मतलब जो failure है, failure को एक challenge की तरह लो, उसे गले लगो, और इस तरीके से जब आप चीजों को करोगे, बस यही चीजें आपक जो summaries बताई, जो implementations बताई, कि हम क्या चीजें सीख सकते हैं, यह सारी चीजें हम सीख सकते हैं, so thank you so much, and thanks for giving your PCS time at the last, God bless you, thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो के दे, so thank you so much.